अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे chicken biryani और वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक किलो के राउंड चावल लिए हैं और उन्हें मैंने साफ़ कर लिया था। उसके बाद चावल को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया और बॉईल होते हुए चावलों में मैंने सारे खड़े मसाले डाल दिए थे ताकि खुशबू बहुत अच्छी सी आ सके। तो जिनमें थे बड़ी इलायची, दालचीनी और बाकी सारे भी जो कि वीडियो में आप लोगों को नज़र आ रहे होंगे, क्योंकि कुछ मसालों के नेम मुझे भी भूल जाते हैं, तो आप लोग वीडियो से देख लीजिएगा। यहाँ पर ये देखें चावल कितने अच्छे से बॉईल हो चुके हैं और इनकी खुशबू भी जो थी वो बहुत अच्छी थी। मैंने क्योंकि इसमें मसाले डालकर इसे बॉईल किया था तो बहुत अच्छी खुशबू आई थी। दूसरी तरफ मेरे पास थे प्याज। यहाँ पर मैंने प्याज ज़्यादा बारीक नहीं थे कट किए, नॉर्मल साइज़ के प्याज कट किए थे। और मेरे पास ये था biryani मसाला पाउडर, नमक लिया था मैंने, और यहाँ पर लाल मिर्च थी मेरे पास और खुश्क धनिया था, खुश्क धनिया का पाउडर था मेरे पास। यहाँ पर मैं एक बात बता दूँ कि ये जो biryani मसाला होता है इसमें नमक पहले से बहुत ज़्यादा होता है, तो जब भी बनाएं आप लोग नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखा करें। उसके बाद मेरे पास था chicken. यहाँ पे बोन और boneless दोनों टाइप का chicken था मेरे पास। लहसुन अदरक का पेस्ट था, टमाटर थे मेरे पास जिनको मैंने पील ऑफ कर लिया था। और मेरे पास दही नज़र आ रही है आपको एक बाउल के अराउंड, लहसुन अदरक का पेस्ट है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर ही कितनी प्यारी लग रही हैं। <laughs> इसी तरह से इन सारी प्यारी प्यारी चीज़ों की बहुत ही प्यारी प्यारी सी biryani भी बन जाएगी। यहाँ पर मैंने दही, टमाटर, लहसुन अदरक के साथ साथ ना यहाँ पर मैंने फूड कलर भी ऐड किए हैं। तो ये देखें chicken chicken की जो बोटी है वो मैंने ज़्यादा छोटी नहीं करी, ज़रा बड़ी ही रखी है। और आप लोग भी इसी तरह से रखिएगा क्योंकि biryani में ज़्यादा छोटी बोटियाँ अच्छी नहीं लगती, थोड़ी बड़ी बड़ी ही अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर ये देखें प्याज वगैरह और ये सारा सामान मैंने मटेरियल यहाँ पर सारा कुछ रेडी कर लिया था। और फूड कलर जो है मैंने यहाँ पर रेड ही ऐड किया था अभी, और बाकी मैंने नहीं थे ऐड किए, ऑरेंज और रेड का मिक्सचर था ये।
और इनका जो ब्रांड था वो मुझे नहीं याद, अगर हुआ तो मैं किसी और वीडियो में आप लोगों को दिखा दूँगी। और इसके अलावा चावल जो है वो बहुत अच्छी तरह से बॉयल हो चुके थे और चावल बिल्कुल भी नहीं टूटे थे। और हाँ, एक और टिप मैं आप लोगों को दे दूँ कि जब चावल बॉयल करें तो बॉयल होने के बाद उसमें थोड़ा सा सिरका ज़रूर डाल दें, उससे वो चिपकेंगे नहीं और छोटे यानी कि टूटेंगे भी नहीं। दूसरी तरफ मैंने प्याज और ऑयल ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया था और उसमें प्याज को ब्राउन कर लिया था। प्याज यहाँ पर काले नहीं करने, प्याज को लाइट ब्राउन ही करना है। उसके बाद वही लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है और टमाटर डालकर अच्छी तरह से बना लेना है, यानी कि एक कौरमा हमें तैयार करना है जो biryani के लिए कौरमा बनाना है। उसके बाद हमने इसमें डाल देना है chicken सारा, जो कि अच्छी तरह से धोया हुआ था। आप लोग भी जब भी बनाएं chicken को बहुत अच्छी तरह से धो लिया करें, क्योंकि जितना भी अच्छा वो बाहर से धुला हुआ हो, घर में एक दफ़ा लाजमी धोया करें, उस पर कोई ना कोई ब्लड स्टेन लाजमी होता है। तो कोशिश किया करें कि फ़ुल हेल्दी और हाइजीन खाना ही खाएं और अपने घर अपने फैमिली मेम्बर्स को भी वही खिलाएं, क्योंकि आपकी सारी सेहत आपकी किचन की हाइजीन पर ही डिपेंड करती है। तो ये देखें यहाँ पर जो chicken है वो कितनी अच्छी तरह से गल चुका है और घी है वो बिल्कुल अलग हो गया है। कौरमा बनने की निशानी ही यही होती है कि घी जब अलग हो जाए। तो बस यहाँ पर कौरमा भी बन चुका था और चावल जो हैं वो पहले ही मैंने बॉईल कर लिए थे। अब जस्ट मैं इनकी लेयर्स लगाऊंगी और इसको एडजस्ट करूँगी। तो चलें देख लेते हैं। पहली लेयर मैंने लगाई चावलों की, उसके बाद मैंने उस पर कट किए हुए टमाटोज़ और सब्ज़ मिर्चें काट कर डाल दी। और आप लोग सब्ज़ धनिया भी यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता तो मैंने स्किप कर दिया। हालांकि मुझे पसंद है लेकिन इसमें ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। उसके बाद जो फूड कलर थे वो मैं इसमें ड्रॉपर की हेल्प से या ऐसे ही आप लोग डाल दें। उसके बाद इसके ऊपर कौरमा डालें, फिर उसी तरह लेयर वाइज आप लोग डालते रहें, एक लेयर चावलों की, फिर उसके ऊपर जो गार्निश का सामान है, फिर कौरमा वगैरह डालकर आप लोग इसको दम पर रख दें। और बस दस मिनट के दम के बाद दम पर आप लोगों ने पहले तीन से चार मिनट जो है हीट वो बिल्कुल मीडियम रखनी है और उसके बाद दो तीन मिनट लो करने के बाद आपने हीट को पाँच मिनट के लिए ऑफ़ कर देना है। अपना जो फ्लेम है उसको आप लोगों ने ऑफ़ कर देना है। और बस आप लोग देख लें कि ये जो biryani है ये रेडी है। आप लोग जब चावल बॉईल करें तो देख लिया करें कि उसे एक कनी पे बॉईल करने हैं, यानी कि चावलों को पूरी तरह बॉईल नहीं करना।
तो क्योंकि ये जब दम आएगा तो वो इसमें भी हो जाएंगे, लेकिन अगर हम पहले ही चावलों को पूरी तरह बॉईल कर लेंगे तो जब हम दम देंगे तो वो चावल बिल्कुल खुल जाएंगे और biryani अच्छी नहीं बनेगी। ये थी आज की वीडियो की दूसरी टिप। और बस मैंने इसको सैलेड और उसके रायते के साथ सर्व किया था। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, आप लोगों को मिल जाएगी, आप लोग देख लीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। See you soon in the next video. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।